आज हम लोग vocational subject data entry chapter 3 के notes complete करेंगे I hope कि आप लोगों ने पहले chapter 2 तक आप लोगों ने notes बना ली होंगे और हम zoom कर देते हैं तकि आप लोगों को clearly समझ में आए chapter 3 basics of word processing इसके जितने भी in text questions है सारे solve कर दिये हैं हम दीरे दीरे scroll करते जा रहे हैं आप लोग देखके notes बना लेना time बहुत कम है exam के लिए जितनी जल्दी हम कोशिश करेंगे आप लोगों को सारे notes complete करवा देंगे क्योंकि vocational subjects के question answers कहीं पे भी आप लोगों को available नहीं मिल रहे हैं इसलिए हम लोग आप लोगों के लिए solve question answers करके लेके आ रहे हैं ताकि आप लोग अपनी preparation अच्छे से कर पाऊगे और I hope कि आप लोग अच्छे से कर भी रहे होगे सभी students को मेरी तरफ से best of luck ताकि आप लोग अच्छे से exam दो अच्छे score करो यह index वाले जो questions हैं यह complete हो गए हैं यहाँ पर last इतनी questions हैं index के अब terminal वाले question answers हम लोग करेंगे यह terminal question answers हैं इसमें जादा नहीं हैं आप लोग खबराया मत करो exam बहुत ही easy होता है अगर आप लोग अच्छे से पढ़ते हो तो और भी किसी चीज़ में अगर आप लोगों को doubt रहता है तो आप लोग जरूर से पूछ लिया करो हम आपको बता देंगे जिन लोगों ने यह subject लिया है तो उन लोगों को भी जरूर से यह video share किया करो ताकि उन लोगों को भी help मिले और वो लोगों भी अपना exam अच्छे से दे पाएंगे ऐसे ही notes के लिए आप लोग हमारा channel जरूर से subscribe कर लिया करो ताकि आने वाली हर video का notification आप तक पहुंशता रहे और आप लोग अपने study अच्छे से कर पाएंगे नोट्स जरूर से बना लेना और याद जरूर कर लेना यहाँ पर कुछ चीजें missing है जो ऐसे ही बता दे रहे हैं वो आप लोग note कर लेना जैसे कि यहाँ पर in text में कुछ questions हैं जिसमें मैंने answers नहीं यह किये टिक मार्ग कर पाएं थोड़ी missing हो गई है तो मैं आपको morally बता देती हूँ आप लोग लिख लेना जैसे कि यहाँ पर two number का question जो है इसका answer है b number right click the mouse और third question का answer है all of the above d number तो यह यह आप जरूर से कर लेना ठीक है चलिए आज की विडियो हमारी यहाँ पर complete होती है